दोस्तों, ये पांच बड़ी कंपनियां अलग-अलग लोकेशन पर अलग-अलग क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट्स को हायर कर रही हैं और आज की इस वीडियो में मैं अंकिता आपको देने वाली हूं पूरी जानकारी कि इन वैकेंसीज में अप्लाई करने के लिए क्या ELIGIBILITY क्राइटेरिया है, क्या क्वालिफिकेशन यहां पर रिक्वायर्ड है, कितनी यहां पर आपको सैलरी दी जाएगी, क्या काम आपको करना होगा, किस तरीके से आपको अप्लाई करना होगा, सारी जानकारी ए टू जेड मैं आपको देने वाली हूँ आज के इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। सो फटाफट से चलते हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर और स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। सो फ्रेंड्स, आप मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं, मैंने आप सभी के सामने ओपन अप की है jobnow247.com की ऑफिशियल वेबसाइट। गाइज, आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी सारी जॉब वैकेंसीज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। लेकिन अगर हम बात करें आज की जो स्पेशल वीडियो है, आज की जो स्पेशल पांच जॉब वैकेंसी है, उसमें से जो फर्स्ट वैकेंसी है ये टेक महिंद्रा में आई है। जी हाँ दोस्तों, टेक महिंद्रा काफ़ी सारी पोस्ट पर और काफ़ी सारी लोकेशन पर आए दिन लोगों को हायर करता है। तो इस बार जो वैकेंसी आई है ये कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट पर आई है और ये वैकेंसी बेंगलोर और नोएडा लोकेशन पर आई है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस वैकेंसी में वो कैंडिडेट जो कि एक्सपीरियंस है या जो फ्रेशर हैं वो दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इंग्लिश में अच्छी होनी चाहिए। साथ ही में अगर आप 12th पास हैं या फिर ग्रेजुएट हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पैकेज आपको 4 लाख रुपए तक दिया जा रहा है और अप्लाई करने का जो लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस वैकेंसी में आपको जो काम करना होगा ये इनके वॉइस ईमेल प्रोसेस में काम करना होगा, यानी कि कस्टमर्स की जो क्वायरीज आती है वॉइस पर, ईमेल पर या चैट पर, वो आपको सॉल्व करनी होगी। तो गाइस, अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इंग्लिश में अच्छी है तो आप इस वैकेंसी के लिए डेफिनेटली ट्राई करिए। अप्लाई लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बात करते हैं सेकंड जॉब अपॉर्चुनिटी की। दोस्तों, अगर हम बात करें सेकंड जॉब अपॉर्चुनिटी की तो ये जो वैकेंसी है ये मेरे उन भाई बहनों के लिए है जिन्होंने पॉलिटेक्निक किया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल फील्ड से पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा हासिल किया है तो आप इस जॉब अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली ये जो कंपनी है इसका नाम है आस्क ऑटोमोटिव प्राइवेट लिमिटेड। इस कंपनी में काफ़ी सारे नंबर्स में वैकेंसी आई है। आपको बता दूं कि यहाँ पर सैलरी पैकेज आपको 12,000 से लेकर के 15,000 रुपये तक दिया जा रहा है, लेकिन बेनिफिट आपको काफ़ी सारे मिलने वाले हैं। काम करने की लोकेशन आपकी गुड़गांव हरियाणा की होने वाली है और आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक दिन में 8 घंटे की शिफ्ट होगी, जिसमें आपको 4 घंटे जो है डेली ओवर टाइम करना होगा, जिसके लिए आपको 250 रुपये जो है वो दिया भी जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पर आपको पंक्चुअलिटी अवार्ड्स भी दिए जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर पंक्चुअलिटी अवार्ड्स का जो एक्स्ट्रा पैसा है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके साथ साथ दोस्तों आपको फैसिलिटीज़ में 2 टाइम का खाना यानी कि लंच और डिनर प्रोवाइड किया जाएगा, साथ ही साथ 2 टाइम टी और कॉफ़ी प्रोवाइड की जाएगी। तो गाइज, आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा किया है। साथ ही दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी, इस वैकेंसी में अप्लाई करने से पहले आपके पास ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट होने चाहिए, जिसमें आपका आधार कार्ड, आपका रिज्यूमे, आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आपकी डॉक्यूमेंट, आपकी मार्कशीट, पॉलिटेक्निक की मार्कशीट, बैंकिंग डिटेल्स, सारे के सारे ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। इस वैकेंसी में डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यूज़ भी चल रहे हैं, तो आपको बहुत ही जल्दी अप्लाई करना होगा। साथ ही साथ मैंने एचआर का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है। इन केस अगर आप इस जॉब वैकेंसी को, इस वीडियो को देर से देख रहे हैं, काफ़ी दिनों बाद देख रहे हैं, तो आप उन्हें कॉन्टैक्ट करके अगली वैकेंसी के बारे में भी पूछ सकते हैं। तो गाइज़, अगर आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल और सूटेबल कैंडिडेट हैं तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन के लिंक को क्लिक करें और यहाँ पर अप्लाई करें। थर्ड जॉब अपॉर्चुनिटी। दोस्तों, अगर हम बात करें तीसरी जॉब अपॉर्चुनिटी की तो ये बहुत ही बड़ी कंपनी KFC में आई है। जी दोस्तों, KFC काफ़ी सारी लोकेशन पर काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को हायर कर रहा है। आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि ये जो वैकेंसी है ये उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, अमृतसर, लुधियाना, जलंधर, चेन्नई, तमिलनाडु, कोयम्बतूर, गुजरात, छत्तीसगढ़, रायपुर जैसी जगहों पर आई है। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि ये जो वैकेंसीज हैं ये रेस्टोरेंट मैनेजर की प्रोफाइल पर आई हैं। आपको बता दूं कि इसमें सैलरी पैकेज पंद्रह हज़ार से लेकर के बीस हज़ार रुपये तक दिया जाएगा। कंपनी का नाम KFC है, मल्टीपल लोकेशन की ये वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन मिनिमम सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ पास मांगी गई है। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, आप फ्रेशर हैं या फिर एक्सपीरियंस हैं, आप इस जॉब अपॉर्चुनिटी में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इस वैकेंसी में आपको जो काम करना होगा ये रेस्टोरेंट मैनेजर की प्रोफाइल पे काम करना होगा, यानी कि जो KFC का रेस्टोरेंट है, जो KFC अलग-अलग जगहों पर है, अलग-अलग लोकेशन पर है, उस रेस्टोरेंट को, एक पर्टिकुलर रेस्टोरेंट को आपको प्रॉपर तरीके से मैनेज करना होगा। आपको देखना होगा कि कौन सा स्टाफ कौन सा काम करेगा, किस तरीके से वो लोग काम करेंगे, किस तरीके से रेस्टोरेंट चलेगा, वो सारी चीज़ें ना आपको यहाँ पर मैनेज करनी होगी। तो दोस्तों, अगर आप ट्वेल्थ पास हैं या फिर ग्रेजुएट हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है या नहीं है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपको अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए मैंने आपको लिंक दिया हुआ है, यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। ये अप्लाई नाउ का जो बटन दिख रहा है ना इस तरीके का, जब आप इस अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। साथ ही साथ आप इस जॉब वैकेंसी के लिए क्यूआर कोड के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। आप इस क्यूआर कोड को, कोड को स्कैन करके भी अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आप इस वैकेंसी के लिए सूटेबल कैंडिडेट हैं तो तुरंत यहाँ पर स्कैन करें और यहाँ पर अप्लाई करें। अब बात करते हैं लास्ट जॉब अपॉर्चुनिटी की। दोस्तों, अगर हम लास्ट जॉब अपॉर्चुनिटी की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि ये एक बहुत बड़ी कंपनी दिव्यानी इंटरनेशनल में निकली हुई है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये दिव्यानी इंटरनेशनल जो है ये काफ़ी सारे रेस्टोरेंट और काफ़ी सारी कंपनी के लिए लोगों को हायर करती है। फिलहाल यहाँ पर ये जो वैकेंसी लेकर के आई है ये कोस्टा कॉफ़ी और पिज़्ज़ा हट के लिए लेकर के आई है। आपने देखा होगा कभी भी आप रेस्टोरेंट में जाते हैं या मॉल में जाते हैं तो वहाँ पर फूड कोर्ट होता है और फूड कोर्ट में आपको काफ़ी सारे रेस्टोरेंट देखने को मिलेंगे। तो दिव्यानी इंटरनेशनल के थ्रू ये बड़ी-बड़ी कंपनियाँ अलग-अलग लोगों को हायर करती हैं और यहाँ पर अभी जो वैकेंसी निकली हुई है ये टीम लीडर और रेस्टोरेंट मैनेजर की प्रोफाइल पर निकली हुई है, जिसमें सैलरी पैकेज आपको पंद्रह हज़ार से लेकर के बाईस हज़ार रुपये तक दिया जा रहा है। मल्टीपल लोकेशन की ये वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन मात्र ट्वेल्थ पास मांगी गई है। अगर आपने ट्वेल्थ पास की है, आप इस जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वैकेंसी में आपको जो काम करना होगा, ये टीम मैनेजर की पोस्ट पर या फिर रेस्टोरेंट मैनेजर की पोस्ट पर काम करना होगा। टीम मैनेजर में अगर आप फ्रेशर हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप एक्सपीरियंस रखते हैं तो आप रेस्टोरेंट मैनेजर की प्रोफाइल में अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी में आपको डे टू डे जो रेस्टोरेंट के अंदर काम होता है, फॉर एग्जांपल अगर हम कोस्टा कॉफ़ी की बात करें या पिज़्ज़ा हट की बात करें तो ऑर्डर्स लेना, साथ ही साथ फूड को प्रिपेयर करना, टेबल साफ करना, रेस्टोरेंट को प्रॉपर तरीके से मैनेज करना, नए नए ऑफर्स कस्टमर्स को बताना, कोई अगर प्रॉब्लम है कस्टमर को तो उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करना, ये सारा काम ना आपको इस जॉब वैकेंसी में करना होगा। तो अगर आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और सूटेबल है, आप इस तरीके की नौकरी देख रहे हैं काफ़ी सारी लोकेशन पर, तो मैंने आपको डायरेक्टली एचआर का मेल आईडी प्रोवाइड किया है। आप वहां पर क्लिक करके डायरेक्टली अपना रिज्यूमे सेंड कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की पांच जॉब वैकेंसी जो कि अलग अलग पोस्ट पर अलग अलग लोकेशन पर थी। अगर आप इनमें से किसी भी जॉब वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और सूटेबल हैं तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन के लिंक को क्लिक करें और यहाँ पर अप्लाई करें। सो गाइज़ ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको इन सभी कंपनी में जो हायरिंग चल रही है इनके बारे में प्रॉपर जानकारी दी। अगर आप इनमें से किसी भी जॉब वैकेंसी के लिए एलिजिबल और सूटेबल कैंडिडेट है तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन के लिंक को क्लिक करें और यहां पर अप्लाई करें। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों आपसे मैं कहना चाहूँगी कि आप अब हमें social media platform Facebook, Instagram और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। वहां पर मैं आप सभी के लिए रेगुलर बेसिस पर शॉर्ट में जानकारी लेकर के आती हूं, जॉब वैकेंसी की अपडेट लेकर के आती हूं, तो आप वहां पर भी हमें फॉलो कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक आपको दे दिया है। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much and bye bye.